Hello everyone, इस tutorial के अंदर मैं आप लोगों को अपने bootstrap के page के अंदर, sorry, HTML के page के अंदर bootstrap को install करने का method number 2 बताऊंगा, उसके लिए हम लोग again HTML select करेंगे, HTML का page बनाया, इसको again title देंगे हम installation of bootstrap, ठीक है, save किया, इस page का नाम हम लोग देते है, method 2 of install, installation.html, ठीक है, installation of bootstrap ही हमारा folder रहेगा, यहाँ पर save किया, अब जो है main चीज़ यह, इसके लिए आप लोगों को चलना पड़ेगा, get bootstrap.com, जो के bootstrap के official website है, हम लोग यहाँ पर वापस आ गए, अब आप लोगों के सामने है, यहाँ पर आपको bootstrap CDN के नाम से एक पोया, ज यह जो CSS के जो links हैं, इनको हम copy करेंगे, इनको हम लोगों ने copy किया, और इसको जाके हम लोगों ने अपने head section में, एक tag मैं लिख देता हूँ, comment pass कर देता हूँ, CSS of bootstrap, यह आपने enter किया, अब इसके बाद मैंने उसी को paste कर दिया, वो ही tag वहाँ से लेके, अब आप लोगों के सामने वो ही जो information जो थी, हम लोग ने यहाँ से, जो internet के, उनकी website से copy की, यहाँ पर हमने add कर दी, यह तो होगी CSS, अब हम लोग अपने body के section में, यहाँ पर हम लिखते हैं, java, sorry, java script, अब वापस हम get bootstrap.com पर आएं, यहाँ पर आप लोगों को लिखा आ रहा है, latest compiled and minified java script, it means, यह जब हम link copy करेंगे, तो यह automatically हमारे link के अंदर, यह हमारे page के अंदर, java script को integrate कर देगा, इसको हमने copy किया, और यहाँ पर लाकर paste कर दिया, इसको अब हमने save किया, अब हमारा page जो है, वो इसके लिए ready है, install होने के लिए, यानि के bootstrap अब इसके अंदर installed है, अब हम इसको अपने bootstrap के लिए use कर सकते हैं, so that's all from this tutorial, thank you very much.